हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपनी क्लास सिक्स RD Sharma के एक्सरसाइज 15.2 करेंगे। इसमें हमारे पास दो ही क्वेश्चंस हैं। फर्स्ट क्वेश्चन कहता है, in figure line N is the transversal to lines M and L, identify the following. कहता है कि अलग अलग फिगर्स दिए हुए हैं हमें, जिसमें एम और एन जो हैं, एल और जो एम है वो दो लाइनें हैं और एन जो है वो तीसरी लाइन है, उनको काटती हुई लाइन है Transversal. कहता है कि हमें ये सारी चीज़ें बतानी है। Alternate and corresponding angles in figure one. Figure one में हमें अल्टरनेट और कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स बताने हैं। तो सबसे पहले हम फिगर वन देखते हैं। तो ये हमारे पास फिगर वन है। हमें सबसे पहले alternate angles बताने हैं। अल्टरनेट हमारे पास दो तरह के होते हैं, इंटीरियर और एक्सटीरियर। इंटीरियर होते हैं ये वाला, ये वाला जो एंगल होता है वो इसके अल्टरनेट होता है और ये वाला जो एंगल होता है वो इसके अल्टरनेट होता है। ठीक है, तो हम लिख लेंगे B G H alternate interior करके, B angle B G H and इसका अल्टरनेट कौन सा हमारे पास, जी एच सी, जी एच सी। दूसरा ए जी एच और इसका अल्टरनेट है जी एच डी। इस तरह से हम आंसर लिख लेंगे अपना। दूसरा हम क्या लिखेंगे, alternate एक्सटीरियर angle. ये आई इंटीरियर के लिए है, ई एक्सटीरियर के लिए है। तो हम एक्सटीरियर देखते हैं अपना। ये देखो, ये एक्सटीरियर जो ये वाला एंगल है ना, ये वाला, ये होएगा इसके एक्सटीरियर, और जो ये वाला एंगल है अल्टरनेट, ये इसके एक्सटीरियर होएगा। तो हम इस तरह से लिख लेंगे B G sorry E G B C H F के, और दूसरा E जी ए जी एच एफ के। ये हो जाएंगे हमारे पास इंटीरियर एंगल और ये हो जाएंगे एक्सटीरियर। इसी तरह से हम कॉरस्पॉन्डिंग भी लिखेंगे। कॉरस्पॉन्डिंग कौन से होते हैं, ये वाला इसके कॉरस्पॉन्डिंग, नीचे वाला इस नीचे वाले के कॉरस्पॉन्डिंग, ये ऊपर वाला इस ऊपर वाले के कॉरस्पॉन्डिंग, और ये यहाँ वाला यहाँ वाला। मतलब ये है कि जो ये एंगल होता है ना, ये इसके कॉरस्पॉन्डिंग होता है, ये वाला जो एंगल होता है वो इसके कॉरस्पॉन्डिंग होता है, ये वाला एंगल इसके कॉरस्पॉन्डिंग होगा, और ये जो चौथा एंगल बचा है ये इसके कॉरस्पॉन्डिंग होगा। ठीक है, तो इसी तरह से हम इनके नाम लिख लेंगे, जैसे ई जी ए किसके कॉरस्पॉन्डिंग होगा, जी एच सी के, E G B G H D के corresponding, A G H C H F के corresponding, G B G H D H F के कॉरस्पॉन्डिंग। तो हमें सिर्फ ये नाम लिखने हैं। सेकंड, अब ये हमारा आंसर हो गया। सेकंड इसका पार्ट क्या कहता है, angles alternate to angle D and angle G and angles corresponding to angle F and angle H in figure two. तो पहले हम फिगर टू देखते हैं। ये देखो, ये हमारा एंगल फिगर टू है। इसमें हमें क्या बताना है, alternate angle डी के।
देखो ये रहा हमारे पास डी, अंदर है ये तो अंदर ही इसका अल्टरनेट होगा, यानी इसका अल्टरनेट क्या हो जाएगा, ई एंगल हो जाएगा। जी का अल्टरनेट क्या हो जाएगा, ये देखो एक्सटीरियर वाला जी, तो यहाँ का अल्टरनेट क्या हो जाएगा, बी। अब इसी तरह हमें कॉरस्पॉन्डिंग बताना है एफ का, तो एफ एंगल हमारे पास यहाँ है तो यहाँ का कॉरस्पॉन्डिंग क्या हो जाएगा, सी। ठीक है, कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास कैसे होते हैं, जैसे ये एंगल है तो ये वाला एंगल होएगा, ये एंगल है तो ये वाला एंगल कॉरस्पॉन्डिंग होएगा। एच एच कहाँ है ये, तो इसका कॉरस्पॉन्डिंग क्या हो जाएगा, ए। तो ये हो गया हमारे आंसर्स। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, अपना आंसर लिख देंगे। थर्ड कहता है कि angle alternative to P Q R, angle corresponding to R Q F, angle alternate to angle P Q E in figure three. तो फिगर थ्री देखते हैं पहले। तो ये हमारे पास फिगर थ्री है। अब इसमें सबसे पहले क्या कहता है, alternate angle बताना है पी क्यू आर के। ये देखो पी क्यू आर, तो हमारे पास ये वाला एंगल है। अब इसका अल्टरनेट क्या है, अभी देखो ये दो लाइनें हैं, ये Transversal है, तो इसका अल्टरनेट क्या हो जाएगा, ये वाला ही होएगा ना यहाँ पर। तो ये जो दो लाइनें हैं इनको काटने वाली तीसरी लाइन है, जो ये अल्टरनेट है वही ये है, सॉरी ये कॉरस्पॉन्डिंग हो गया भाई, ये अल्टरनेट है तो इधर वाला हो जाएगा, ये नहीं होएगा इसका अल्टरनेट। ये हमारे पास फिगर है, हमें अल्टरनेट बताना है पी क्यू आर का। ये देखो पी क्यू आर, ये हमारे पास एंगल है। अब ये देखो ये दो लाइनें हैं, अगर हम इसको इस तरह से देखेंगे, इस तरह से ये दो लाइनें, ये Transversal है, तो इसको कौन सी लाइन, ये जो है ये अंदर का एंगल है, तो अंदर का ये इसका अल्टरनेट कौन सा हो जाएगा, ये वाला। तो ये एंगल हमारे पास क्या हो गया, क्यू आर ए। तो हम इस तरह से लिख देंगे angle alternate to P Q R is Q R A. अब नेक्स्ट कहता है कि कोरस्पॉन्डिंग बताओ आर क्यू एफ के। तो आर क्यू एफ देख लेते पहले, ये देखो आर क्यू और एफ, ये वाला एंगल हो गया आर क्यू एफ, ये वाला एंगल। अब इसका कोरस्पॉन्डिंग कहाँ होगा, यहाँ होगा, तो ये क्या हो जाएगा बी आर ए। तो हम यहाँ लिख देंगे angle corresponding angle to R Q F is B R A. अब थर्ड बताता है कि angle alternate to P Q E, P Q E का अल्टरनेट, ये देखो पी क्यू ई यानी ये वाला एंगल, तो इसका अल्टरनेट क्या हो जाएगा, ये वाला ही हो जाएगा बी आर ए। और इस तरह से हम अपना आंसर डाल देंगे। अब फोर्थ पार्ट कहता है कि pair of interior and exterior angle on the same side of the transversal line in figure two. तो फिगर टू हम वापस देखते हैं। तो ये हमारा फिगर टू है। इसमें पूछा क्या है इसने, कहता है कि इंटीरियर और एक्सटीरियर के जो एंगल है ना सेम साइड के, वो पेयर्स बताने हैं। तो हमारे पास कौन से पेयर हो जाएंगे, अंदर की तरफ ये वाला और ये वाला सेम साइड का पेयर हो जाएगा, ये वाला और ये वाला सेम साइड का पेयर हो जाएगा। बाहर की तरफ ये वाला और ये वाला सेम साइड, क्योंकि ये एक ही साइड है ना लाइन के, और दूसरा पेयर ये वाला और ये वाला, क्योंकि ये बाहर भी है और एक ही साइड है।
तो हम यहाँ पर लिख लेंगे pair of interior angle on same side. अब इंटीरियर angle की सेम साइड की तरफ कौन कौन से हमारे पास, ये देखो डी एफ ए और ई, तो हम लिखेंगे D angle F angle A angle E. दूसरा इसी तरह से लिखेंगे pair of exterior angle on the same side, इस तरह से। तो हम देखेंगे एक्सटीरियर में क्या हमारे पास, ये देखो इधर सी और जी है, इधर एच और बी है, तो हम लिखेंगे C and G, angle C angle G angle B angle H. तो ये हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। अब सेकंड कहता है match the column A and B with the help of figure. Column A और बी हमें मैच करना है एक फिगर की हेल्प से। तो हम इसको सॉल्व करने से पहले पहले इन एंगल्स को मार्क कर लेते हैं। अब ये देखो P A B A B S, हमने देखो P A B A B S ये वाला मार्क कर लिया। उसके बाद कहता है P A B R B Y, P A B R R B Y, यानी कि ये वाला, ठीक है। उसके बाद तीसरा है P A B X A Q, P A B X A Q ये वाला, ठीक है। अब देखो पहला है वर्टिकली अपोजिट angle, तो वर्टिकली अपोजिट angle कौन से दिख रहे हैं? वर्टिकली अपोजिट हमारे पास कौन से होते हैं जो ऐसे लाइन कट कट के ऐसे बनाए, तो इनमें से ऐसा पेयर कहाँ बन रहा है, ये वाला बन रहा है, तो यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा P A B X A Q. तो ये रहा देखो P A B X A Q last वाला, तो हमारा इसका क्या हो जाएगा ये वाला। Alternate angles, अल्टरनेट हमारे पास कौन से होते हैं, इस तरह से होते हैं अल्टरनेट, जैसे ये है तो यहाँ पर इस तरह का पेयर, तो क्या यहाँ पर ऐसा कोई पेयर बन रहा है, तो ये देखो ये वाला और ये वाला बन रहा है, तो पी ए बी और ए बी एस इसका क्या हो जाएगा answer, P A B A B S, ये हो गया इसका alternate angles. Corresponding angles, corresponding कौन से होते हैं हमारे पास, जैसे दो लाइनें दी हैं, इधर जो एंगल है इधर सेम एंगल वही है, तो ऐसा एंगल कहाँ बन रहा है, ये देखो यहाँ पर नीचे बन रहा है ना इस तरह का, तो पी ए बी और R B Y, P A B R B Y ये वाला, ये हो गया इसका आंसर। और यहाँ हमारी एक्सरसाइज 15.2 कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।